किचन और घर के काम को करने में हम चाहे कितना भी एक्सपर्ट हो, अगर कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स की मदद ले लें तो काम आसान और बेहतर हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए कुछ यूजफुल किचन टिप्स लेके आई हूँ जो आपको बहुत पसंद आएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Priti Rasoi में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपके यहाँ इस फल को क्या कहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ में ये भी बताइएगा कि आप मेरे वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं, मुझे खुशी होगी। मेरे यहाँ इसे वाटरमेलन, तरबूज या फिर कलिंगर बोलते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने ये कलिंगर लिया है ना, इसका साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है। तो हम क्या करते हैं कि इसको इस तरीके से बीच में से काट लेते हैं और काटने के बाद हम इसका आधा पार्ट तो खा लेंगे सब लोग मिलकर, मगर जो आधा पार्ट है हम इसे रख देंगे फ्रिज में। तो इसे मैं ऐसे नहीं रखती हूँ, इसे मैं इस तरीके से रखती हूँ। यहाँ पर मैंने प्लेट ले लिया है। अब प्लेट के अंदर इसे इस तरीके से रखेंगे, यानी कटा वाला भाग प्लेट के नीचे रहना चाहिए। अगर वाटरमेलन ज़्यादा बड़ा है तो प्लेट में नहीं आ रहा है तो उसके लिए आप इस तरीके से एल्युमिनियम फॉइल ले लें और फॉइल को कटे वाले हिस्से पर इस तरीके से लगाकर आप फ्रिज में रख दें। तीन से चार दिन तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और साथ ही साथ ये भी देख लेते हैं कि वाटरमेलन को थोड़ा सा अलग अंदाज में कैसे काटें। तो उसके लिए हम इसे चार भाग में कट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे कट कर लिया है। अब इसके पल्प को इस तरीके से काट लेंगे। हमें इसे यहाँ से निकालना नहीं है, बस ऐसे काट कर उसके बाद पतले पतले स्लाइस में कट कर लेंगे। तो ये आप अपने हिसाब से काट लें, थोड़ा सा मोटा या फिर पतला। अब इसके सारे स्लाइस को इस तरीके से रखना है, लेफ़्ट एंड राइट। और ये देखिए, ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। और खाने के लिए बस इस तरीके से छिलके के साथ इसे उठा लें और टूथपिक से उठा उठा कर खा लें। मतलब आपको इसके लिए प्लेट भी नहीं देना पड़ेगा। यहाँ पर मैंने आपको दिखाने के लिए रख दिया है प्लेट को, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं है। मैक्रोनी, पास्ता, मैगी, ये सब चीज़ें बच्चों को बहुत पसंद आती हैं और वो फरमाइश भी करते हैं, मगर रोज़ रोज़ हम उनको पास्ता मैक्रोनी तो खिला नहीं सकते क्योंकि ये हेल्थ के लिए अच्छा नहीं रहता है। थोड़ा बहुत घर में हम रखते हैं तो ज़्यादा दिन तक इसे रखना पड़ता है, तो इसमें जाले लगने लगते हैं, कीड़े भी लग जाते हैं। तो उससे बचाने के लिए आप सबसे पहले ले लें लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च हमें लेना है और इस तरीके से मैक्रोनी के साथ डालकर रख देना है। उसके बाद हमें इसे एयर टाइट डब्बे में रखना है ताकि ये ख़राब नहीं हो, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा छः महीने तक।
जब भी हम हनी मार्केट से लेके आते हैं तो हमें यही लगता है कहीं ऐसा तो नहीं कि ये अच्छा है या नहीं। तो इसकी प्योरिटी को चेक करने का मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगी, क्योंकि इसे हम बच्चों को देते हैं ज़्यादातर से। उनकी कड़वी दवा रहता है तो उसमें भी डाल कर देते हैं, या फिर सर्दी खांसी होती है तो हमारी घरेलू पहली दवा यही है अदरक और हनी। तो हम उनको ही हनी ज़्यादा खिलाते हैं। तो हमें ये बात ज़रूर पता होना चाहिए कि ये हनी प्योर है या नहीं। तो पहले हम आपको ये बताते हैं कि जब आप स्पून से हनी को निकालें तो स्पून में थोड़ा सा ऑयल लगा लें। आप यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकती हैं, मगर ऑयल लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दोनों साइड ऑयल को इस तरीके से लगा दें स्पून में, उसके बाद हनी निकालें। जो लास्ट में स्पून में हनी चिपका रहता है ना, वो नहीं होगा। जब आप इसे कहीं पर भी डालेंगी दवा में तो पूरा हनी उसमें चला जाएगा, चम्मच में बिल्कुल भी नहीं लगा रहेगा। तो ये तो था इसको निकालने का तरीका। अब चलिए देखते हैं कि इसकी प्योरिटी को कैसे चेक करना है। तो उसके लिए हमें लेना है टिशू पेपर और टिशू पेपर के ऊपर थोड़ा सा हनी इस तरीके से गिरा देना है। तो ये हमने देखिए हनी को गिरा दिया है और आप देख सकती हैं स्पून में बहुत ज़रा सा ही लगा है हनी। अब टिशू पेपर को इस तरीके से खोल लें। उसके बाद आप इसे ऐसे फोल्ड करें और ये देखिए हनी टिशू पेपर के नीचे नहीं आ रहा है, यानी हनी एकदम प्योर है। अगर हनी में मिलावट रहेगा तो जो हनी है ना शहद, वो पूरा टिशू पेपर के दूसरे साइड में भी आ जाएगा और एकदम गीला हो जाएगा। तो इस हनी में किसी प्रकार का मिलावट नहीं है। सुबह सुबह बहुत सारे काम रहते हैं और जल्दीबाजी में हम पूजा कर लेते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो पूजा करने के लिए कुछ व्यवस्था हमें पहले से ही करके रख लेनी चाहिए ताकि हमें जल्दीबाजी नहीं करनी पड़े। जैसे कि यहाँ आप देख सकती हैं कि हमने लिया है धूप। धूप बत्ती को जब हम सुबह में निकालते हैं तो हमें इस तरीके से निकाल कर तोड़ कर और इसे अच्छा सा शेप देना पड़ता है बत्ती जैसा, उसके बाद हम इसे जला सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है और सुबह का टाइम ऐसा रहता है कि हमारा एक मिनट भी बहुत इम्पॉर्टेंट रहता है। तो उसके लिए आप क्या करें, इस तरीके से धूप के सारे स्लाइस को अलग कर लें। उसके बाद आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा ऐसे हाथ पर रख कर बत्ती जैसे बना लें। ऐसा करने से आपका बहुत सारा टाइम भी बचेगा और आप इसे बनाने के बाद 15 से 20 मिनट के लिए खुले में ही ऐसे रख दें ताकि ये थोड़ा सा सूख जाए।
उसके बाद आप इसके पेपर में इस तरीके से अच्छे से अरेंज कर लें और इसे वापस से इसके बॉक्स में रख दें। जब भी ज़रूरत हो बस बॉक्स में से निकाल कर आप इसे जला लीजिए, तो इससे आपका टाइम बचेगा। मैं हमेशा धूप बत्ती को पैकेट में से निकाल कर इस तरीके से बना कर रखती हूँ और इसी तरीके से मैं रुई का बत्ती भी बना लेती हूँ ताकि हमें रोज़ रोज़ बत्ती बनाने का झंझट नहीं रहे। तो आप भी ट्राई करके देखिएगा, पसंद आएगा। यहाँ पर मैंने लिया है ईयररिंग। ये आर्टिफिशियल ईयररिंग है और बड़े-बड़े झुमके और बड़े-बड़े इस तरीके के ईयररिंग पहनना बहुत लोगों को पसंद रहता है। गोल्ड से ज़्यादा तो आर्टिफिशियल के ही लोग पहनते हैं, अच्छा भी लगता है। मगर किसी-किसी के कान का जो छेद रहता है ना, वो बहुत बड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से वो अपने इस छोटी सी शौक़ को पूरा नहीं कर पाती हैं। क्योंकि जब वो पहनती हैं तो छेद बड़ा होने की वजह से इस तरीके से ईयररिंग नीचे की साइड लटका रहता है, ऐसे एकदम सीधा नहीं रहता, इस तरीके से लटका रहता है। आप लोगों ने कभी नोटिस किया ही होगा, देखा होगा किसी को। तो ये देखिए ऐसे रहना चाहिए ना, तो देखने में अच्छा भी लगता है। तो उसके लिए मैं आपको छोटा सा टिप बताती हूँ। तो हम लेंगे सेलो टेप। यहाँ पर हमें ट्रांसपेरेंट कलर का टेप लेना है, कोई कलरफुल टेप मत लीजिएगा। छोटा सा टुकड़ा लेंगे टेप का और इसे कट करके गोलाकार में बना लेंगे। इसे हमें उतना बड़ा काटना है जितना बड़ा कान के नीचे वाला हिस्सा है, यानी जहाँ छेद रहता है ना वो वाला हिस्सा, एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। अब इसे मैं अपने उंगली पर चिपका कर दिखाती हूँ, दो उंगली के बीच में। आप इस तरीके से कान के छेद के ऊपर चिपका लें। उसके बाद इसमें ईयररिंग को डाल दें। आप कितना भी बड़ा हैवी झुमका पहनेंगी तो भी लटकेगा नहीं। और आप देख सकती हैं ये बिल्कुल भी नहीं लटक रहा है और दोनों उंगली के बीच में भी आप देख सकती हैं काफ़ी गैप है। मैंने उंगली से बिल्कुल भी इसे नहीं दबाया है, बस मैं आपको सैंपल दिखा रही हूँ। आप इस तरीके से कान पर ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उसके बाद आप पीछे से ढक्कन लगा लें, बिल्कुल भी ये आगे की साइड नहीं झुकेगा। अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत झुक रहा है, बहुत हैवी झुमका है, तो आप पीछे की साइड से भी सेलो टेप लगा सकती हैं। उसके बाद झुमका बिल्कुल भी आगे की साइड नहीं झुकेगा, बहुत सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड, अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दिया करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें।